बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की इस ट्रेनिंग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। अब जो पहला lecture होगा हमारा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की ट्रेनिंग का, वो है रिलेटेड टू कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वो क्या है, क्यों है, किस वजह से है और इस पर किस तरीके से आप बेसिक किस्म का जो नॉलेज है वो गेन कर सकते हैं। और होम I am hopeful कि आपको आज के इस सेशन में काफ़ी कुछ इंजॉय करने को भी मिलेगा और चीज़ें जो हैं वो अच्छे तरीके से समझ भी आएंगे। Just give me one second, मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ and then we will see कि हम किस तरीके से आज के सेशन को और भी डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है मेरी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज हम जिस चीज़ पे बात करने वाले हैं वो है M S Excel. M S Excel basically एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप data एनालिसिस करते हैं, डिफरेंट किस्म की जो आप data को विजुअलाइज करते हैं, data में स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, ये data को समझते हैं। ये माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है ये बहुत ज़्यादा लोग काफ़ी दिनों से यूज़ भी कर रहे हैं और काफ़ी सालों से मैं बल्कि बोलूँगा, और बड़ी बड़ी कंपनीज जो है data एनालिसिस के लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का यूज़ करती हैं। अगर आपने बेसिक ट्रेनिंग लेनी हो तो आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के लिए ऑफ कोर्स हमारी जो वेबसाइट है codanics डॉट कॉम वहाँ पे जाना पड़ेगा। और जो हमारा इस वक्त का कोर्स चल रहा है that is related to data analyst summer boot camp, जिसके रजिस्ट्रेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है। और ये वाला जो कोर्स है ये बेसिकली आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर बहुत मास्टर बनाएगा। ये तीन से चार पार्ट्स के अंदर हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की ट्रेनिंग रखी हुई है। पहला पार्ट ये है, दूसरा ये, तीसरा ये। तो अगर आप इनरोल करवाएंगे तो ये data एनालिस्ट का समर बूट कैंप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है, जिसके अंदर ना सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल बल्कि आपको और भी काफ़ी कुछ सीखने का मिलेगा, जिसके अंदर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के साथ ये सारे के सारे कंपोनेंट्स भी हैं, जिसमें python भी है, markdown भी है, sql भी है, tableau भी है, पावर बीआई भी है एंड स्टेटिस्टिक्स भी है, and there are many other things जो आप सीख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप codanics डॉट कॉम के अलावा आप हमारे यूट्यूब के चैनल codanics पे चले जाएँ, codanics, तो वहाँ पे जाके आप एक्सेल की जो तीन प्लेलिस्ट हैं वो हमने अपलोड की हैं, बल्कि दो प्लेलिस्ट हैं, आप वो भी देख सकते हैं और वहाँ से बेसिक लेवल का आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वो सीख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके एक्सेल लिखूंगा तो ये हमारे पास दो मेजर प्लेलिस्ट हैं। पहली ये है MS Excel for beginners in urdu hindi, ये तकरीबन सिक्सटी एट वीडियोज़ के अंदर मुश्तमिल है। आप इसमें बेसिक से एडवांस लेवल की ट्रेनिंग ले सकते हैं। और ये बाईस वीडियोज़ जो हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की ये सेपरेट हैं, इनको भी आप देख सकते हैं। आप इन दोनों चीज़ों को इस तरीके से ओपन करें। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वो हमारा चल पड़ेगा। और हर किसी चैप्टर को हमने हर किसी एक lecture को एक वीडियो के अंदर कन्वर्ट किया हुआ है जो चार से पाँच मिनट की है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे गौर करें तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को मैंने एडवांस लेवल पे भी सिखाया हुआ है, डिफरेंट किस्म के हाइपर लिंक्स एनालिसिस और statistical analysis and there are many other things जो हम यहाँ पे भी सीख रहे हैं, ठीक है। तो आज का जो हमारा सेशन है ये बेसिकली बेसिक से थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएगा। तो बेसिक्स जिन्होंने सीखने उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ये प्लेलिस्ट दोनों देखें। इन दोनों प्लेलिस्ट का लिंक जो है मैं आपको अभी कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और चैट के अंदर आप जो है इस लिंक को देख लेंगे। अदरवाइज़ आप codanics की वेबसाइट पे जाके भी इस लिंक को जो है वो अच्छे से देख पाएंगे, ठीक है।
सो ये दोनों प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आपको दे दिया। अब अगला काम करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है क्या और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं हम बेसिकली अंडरस्टैंड करने वाले हैं। ये मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वो 365 है इस वक्त जो आपके सामने ओपन होगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, ठीक है। ऑफिस 365 मेरे पास मौजूद है, तो उसको मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। यहाँ पे ऑफिस 365 क्या है, ये बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की ही, माइक्रोसॉफ्ट की ही प्रोडक्ट है जिसके अंदर आपको रजिस्टर करवाना पड़ता है अपना ऑफिस, और ये लेटेस्ट वर्जन है ऑफिस का जो मल्टीपल अपडेट्स के साथ साथ अपडेट भी होता रहता है। प्लस आपको एक लॉगिन मिलता है, प्लस आपको वन ड्राइव जो है वन टेराबाइट की मिलती है, और आप ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, वर्ड है, पावर पॉइंट है, and there are many other products, इनको यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये बेसिकली हमारे पास इस तरीके से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है वो 365 चलता है। आप में से कितने लोगों के पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 है? हम में से कितने लोगों के पास जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 इस वक्त इंस्टॉल है? Please write down in the chat. Okay, अगर आपने अभी तक लाइव स्ट्रीम को लाइक नहीं किया हुआ प्लीज़ डू इट, क्योंकि जो लाइव lecture हम चला रहे हैं लाइव स्ट्रीम के ऊपर, ये यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप लाइव स्ट्रीम को लाइक भी कर दें and then you will understand कि हमारा किस तरीके से lecture आगे मूव कर रहा है। ये ठीक हो गया जी, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है। अच्छा, अब आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर ये टैब्स होती हैं जिनके बारे में हमने सारी डिस्कशन की हुई है। आज से ऑनवर्ड जितना भी हम काम करने वाले हैं, we are going to discuss something important. जो मैंने पिछला lecture दिया था जिसके अंदर हमने माइक्रोसॉफ्ट की एडिन्स देखी थी, उसको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे लेके चलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक सैम्पल data एनालिसिस जो है वो लेके आता हूँ और उस सैम्पल data एनालिसिस पे हम काम करेंगे और आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज जो हैं वो मैं दिखाने वाला हूँ, ठीक है। सैम्पल data एनालिसिस की अगर बात की जाए तो मेरे पास ऑलरेडी सैम्पल स्टोर का data है। ये जो मेरे पास data मौजूद है मैं इसी को यहाँ से ओपन करता हूँ। ये मेरे पास एक data है, ठीक है। और यहाँ से मैं से फॉर एग्जांपल ये प्रोडक्ट का data लेके इस तरीके से ये तीन से चार कॉलम जो पांच कॉलम है मैं इन्हें कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद ये data मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। ये मेरे पास एक सैम्पल data है, ठीक है। ये मेरे पास एक सैम्पल data आ गया है। I am just going to show you some kind of shortcuts जो आप यूज़ कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर। सबसे पहला काम है, जब भी आपके पास कोई सैम्पल data आए और उसके जो कॉलम्स हैं वो इस तरीके से मिक्स्ड मैच हुए पड़े हों और एडजस्ट ना हो, तो आपने काम करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। ये जो ऊपर टॉप नॉच रो है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद आप एडजस्ट कर लेंगे, तो जो जितने कॉलम की विड्थ होगी उस हिसाब से ये एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। अगली चीज़ इसी के अंदर ये है कि जब भी आपके पास कोई data आता है और वो data एक एक्सेल शीट के अंदर आप देख पाते हैं, तो आपने सारे के सारे data को सिलेक्ट करना है समथिंग लाइक दिस, और कंट्रोल टी दबाना है, टी फॉर टेबल, कंट्रोल और टी दबाना है, ठीक है। कंट्रोल टी दबाएंगे तो ये इस तरीके से आपके पास एक ऑप्शन आएगी विच विल आस्क यू कि क्या आप इस data को टेबल के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं। आप कह देंगे बिल्कुल करना चाहते हैं, और जो पहली रो है टेबल की वो आपके टेबल के हेडर्स हैं, यानी कि टेबल के नेम्स हैं। मैं कहता हूँ ठीक है भाई कर दे। ये मैंने इसको टेबल के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब जब भी आपके पास कोई टेबल के अंदर चीज़ आती है, you can actually look into it और उसमें आप डिटेल में देख सकते हैं। एक एक्सेल का बहुत ही अच्छा फंक्शन ये है कि आप इस चार्ट पे क्लिक करें और अगर आप बार्स पे क्लिक करेंगे तो जितने भी टेबल के अंदर डिफरेंट किस्म के पॉइंट्स हैं, वैल्यूज़ हैं, वो ऑटोमेटिकली बार्स के थ्रू शो हो जाएंगे। अगर आप यहाँ पे क्लिक करके इसको कलर्स में शो करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली कलर्स आ जाएंगे। अगर आप data बार्स करते हैं तो data बार्स, कलर करते हैं तो कलर आ जाएंगे। अगर आप आइकन सेट करते हैं तो आपके पास ये इस तरीके से आइकन सेट आ जाता है, ठीक है। आइकन का मतलब ये है कि जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं या जितनी भी वैल्यूज़ आपके पास मौजूद हैं वो डिफरेंट आइकन्स के थ्रू आपको शो होने लग जाती हैं। मैं इसको कंट्रोल जी यानी कि अंडू करूँगा और दोबारा से आपको दिखाता हूँ कि मैं यहाँ पे आइकन सेट करता हूँ तो जिनकी वैल्यूज़ ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू एवरेज या कम हैं उसकी बेस पे यहाँ पे तीर के निशान आ गए। इसके अलावा मैं चाहता हूँ ग्रेटर देन या टॉप टेन की वैल्यूज़ को हाईलाइट करना, या मैं कोई भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग को क्लियर करता हूँ यहाँ से, यहाँ से मैं ग्रेटर देन की वैल्यू ऐड कर देता हूँ, यानी कि टॉप टेन की वैल्यूज़ ऐड कर दिया। इसका मतलब यह है कि टॉप टेन परसेंट वैल्यूज़ जो है सेल्स की बेस पे वो ये वाली है, ठीक है। सो ये टेबल का फंक्शन इतना ज़बरदस्त है कि आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें जो हैं वो फ्राम करता है। जैसे आप सारे टेबल को सिलेक्ट करेंगे it will show like this. पहली बात तो ये होगी, यहाँ से इसकी कंडीशनल फॉर्मेटिंग इसे बोलते हैं, यहाँ से क्लियर भी हो जाएगी। सेकंड, आप यहीं से चार्ट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये चार्ट बनाना चाहता हूँ, I will just click on one chart type और ये ऑटोमेटिकली चार्ट बन जाएंगे, ठीक है। इसके बाद अगर टोटल पे जाएंगे तो आप अगर सम ऐड करना चाहें तो नीचे सम आ जाएगा, देखें एवरेज ऐड करना है तो उसकी एवरेज आ जाएगी, काउंट ऐड करना चाहेंगे उसका काउंट आ जाएगा, परसेंट टोटल आ जाएगी, रनिंग आ जाएगी, इसके बाद सम आ जाएगा डिफरेंट चीज़ों का एट द एंड कॉलम की बेस पे। तो ये भी एक चीज़ है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो इसी टेबल का एंड पे ऑटोमेटिकली एक कॉलम का, अ, जो, अ, पूरे का पूरा सम है वो हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अब यही चीज़ अगर आप दोबारा से देखें तो टोटल्स को मैं सम की बेस पे नीचे भी डाल सकता हूँ और इसकी एवरेज भी लगा सकता हूँ। तो मैं एवरेज डाली तो ये मेरे पास एवरेज नीचे आ गई। इस पे क्लिक करता हूँ मैं दोबारा से अगर जाऊँगा टोटल्स पे तो I can do some other things as well. यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे पास there are many other options as well. Running का है, टोटल का है, सम के बाद हमारे पास एवरेज भी आ जाएगी एट द एंड सम की बेस पे, काउंट आ सकता है, टोटल परसेंटेज आ सकती है, रनिंग भी। यानी कि आप ऊपर से नीचे को भी लेके आ सकते हैं चीज़ों को, right to left to right भी, यानी कि एक कॉलम की बेस में भी और एक रो की बेस में भी। तो ये टोटल्स का कॉलम मेरे पास आ जाता है। फिर हमारे पास टेबल है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे पिवट टेबल के अंदर पूरे का पूरा टेबल बना देगा, समथिंग लाइक दिस। तो अगर आप गौर करें यहाँ पे तो हमारे पास रो लेबल्स हैं और हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म की जो क्वांटिटीज़ हैं, प्रोडक्ट नेम्स हैं, उनकी वैल्यूज़ हमारे पास एज ए पिवट टेबल आ जाएगी। पिवट टेबल क्या होता है, जिसके अंदर आप मल्टीपल टेबल्स को या मल्टीपल कॉलम्स को एक ड्रैग एंड ड्रॉप ऑप्शन की बेस पे देख सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो यहाँ पे देखें ये पिवट टेबल है, जैसे मैं इसको चलाता हूँ तो ये मेरे पास पिवट टेबल इस तरीके से बन जाता है, ठीक है। मैं दोबारा से शीट पे वापस जाता हूँ क्योंकि ये नई शीट बनती है जब पिवट टेबल बनता है। मैं पुरानी शीट पे वापस जाता हूँ, यहाँ पे आप गौर करें, मैं अगेन टेबल पे क्लिक करता हूँ और पिवट टेबल जो है वो इसकी डिफरेंट टाइप्स भी मैं लेके आ सकता हूँ। आप देखें यहाँ पे मैं चेंज कर रहा हूँ, चार से पांच टाइप हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है sum of profit by quantity, इसकी बेस पे अगर आपने पिवट टेबल बनाना है समथिंग लाइक दिस, अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे you will see sum of sales by quantity. अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ, यहाँ पे देखिएगा sum of profit by quantity, यहाँ पे आ गया sum of sales by quantity, and यहाँ पे आ गया sum of discount, sum of sales by quantity, यहाँ पे काउंट ऑफ प्रोडक्ट आ गया और यहाँ पे आपके पास मोर आ जाता है। सो, आप किसी भी तरीके से पिवट टेबल को डिज़ाइन कर सकते हैं बेस्ड ऑन योर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इस बेस पे करना चाहता हूँ, I can just click okay, तो ये मेरे पास एक नया पिवट टेबल बन गया। तो पिवट टेबल आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो अगर आप टेबल को कुछ ऐसे सेलेक्ट करेंगे, ये आइकन आपके पास शो होगा। ये आइकन जो है इसको हम आइकन को बोलते हैं क्विक एनालिसिस। कंट्रोल क्यू भी दबाएंगे तो ये आइकन जो है आपके पास ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने इसी एक टेबल को सिलेक्ट किया हुआ है, मैं कंट्रोल क्यू प्रेस करता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से इसकी ऑप्शन सारी की सारी ओपन हो गई हैं। कंट्रोल क्यू, क्यू क्वीन वाला, क्वींस वाला क्यू, ठीक है। क्यू को जब आप प्रेस करें तो आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। अब आप अगर गौर करें तो ये जो हमारे पास एक टेबल है, ये कोई भी data हो सकता है। ये मेरे पास इस तरीके से data आया हुआ है। आप इसी data को अगर आप डिस्क्रिप्शन के अंदर जाएंगे तो मैंने लिंक दिया हुआ है किस चीज़ का, कि data सेट को कैसे डाउनलोड करें। Link to download superstar database, superstore, not superstar, superstore का डेटाबेस आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप वहाँ से ना देखना चाहें तो मैंने अभी चैट के अंदर भी इसे पेस्ट करने की कोशिश की है, but the link is really big. मैं दोबारा से कोशिश करता हूँ इसको पेस्ट करने की, just give me one second. तो आप वहाँ से इस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। So this is the link to download superstar, superstore, not superstar database, और यहाँ से आप इस डेटाबेस को देख सकते हैं। एंड कोई भी आप data बना लें, आप यही काम उसके साथ इजीली कर सकते हैं, ठीक है। सो ये एक data हमारे पास आ गया। अगर आपके पास सुपर स्टोर का data नहीं है तो आप फाइल पे जाएं, फाइल पे जाने के बाद आप मोर टेम्पलेट्स पे क्लिक करें और यहाँ पे वेलकम टू एक्सेल पे चले जाएं। वेलकम टू एक्सेल की शीट को क्रिएट करें और यहाँ पे लेट्स गो पे जाने के बाद ये आपके पास डिफरेंट किस्म के data सेट्स ऑलरेडी मौजूद हैं। तो मैं यहाँ से भी data जो है इसे कॉपी करके उसके अंदर पेस्ट कर सकता हूँ अपनी शीट के अंदर, और मैं मल्टीपल किस्म के टास्क कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे नई शीट ऐड करता हूँ, पिछली सारियों को रिमूव कर देता हूँ और ये मेरे पास शीट जो है इसको मैं data बोल देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको जूम इन करके यहाँ पे ये data जो है वो पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। Let me see if I can do that, नहीं कर पा रहा। I will just copy again, go back, paste, now it's there. तो आप कोई भी data निकाल सकते हैं। जैसे ये मेरे पास data है, मैं कंट्रोल टी दबाता हूँ, ये टेबल हो जाएगा, ओके करूँगा, कंट्रोल क्यू प्रेस करूँगा तो मेरे पास चार्ट्स की ऑप्शन आ जाएंगी। मैं टोटल्स पे क्लिक करके यहाँ पे एवरेज डालूंगा नीचे और सम मैं ले आऊँगा।
टोटल्स पे जाने के बाद सम आगे ले आऊँगा, and then I can also create some kind of charts here, जो मैंने पहले बताया था। फिर इसका पिवट टेबल भी बना सकता हूँ। एंड देन हमारे पास आती है स्पार्क लाइंस। ये स्पार्क लाइंस क्या होती हैं, अगर आप गौर करें तो हर एक वैल्यू का ट्रेंड की बेस पे उसकी लाइंस और बार बनने स्टार्ट हो गए। यहाँ पे सम को देखिएगा गौर से, आपके पास स्पार्क लाइंस आ रही हैं, ठीक है, ठीक है। ये मिनी चार्ट्स होते हैं जो एक्सेल की शीट के अंदर बनते हैं। And usually you use this formatting cells, जिनको हम कलर कहते हैं, जिसकी बेस पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट आपके सामने आ रहा है। और यहाँ पे ये इसको कंडीशनल फॉर्मेटिंग बोला जाता है, ठीक है। So this is how you can actually look into your data set. ये तो हो गया सिंपल सा काम जो data सेट के ऊपर आप कर सकते हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, पिछले कई दिनों से हम इसको देख भी रहे हैं। अब अगला काम हमने क्या करना है, कोई भी एक data सेट हम पकड़ेंगे, से फॉर एग्जांपल इसको मैं डिलीट कर देता हूँ अभी इस वक्त के लिए। मैं दोबारा से Superstore के डेटाबेस पे जाता हूँ जो मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है data. मैं फाइल पे जाके यहाँ से सैम्पल Superstore का data लेता हूँ। इस data की बेस पे ये मेरा data है, इसमें से कुछ सैंपल ले लेता हूँ, मतलब कुछ रोज़ मैं जो है उसे कॉपी कर लेता हूँ। मैं तकरीबन इतनी रोज़ को कॉपी कर रहा हूँ जस्ट फॉर द सेक कि मैं छोटे data सेट पे काम कर रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने पेस्ट कर दिया। तो ये Superstore का data इतना बड़ा data है कि, अ, इसमें तकरीबन अच्छी खासी रोज़ और कॉलम्स मौजूद हैं। सो इस वजह से मैं सिर्फ और सिर्फ ये वाला data मेरे पास आ गया, ठीक है। क्वांटिटी, डिस्काउंट, प्राइस, ये मेरे पास कुछ data आ गया। अब जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था, सबसे पहला काम मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके इसको डबल क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। ये मेरे पास इस तरीके से आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहीं से ये पहला पूरी की पूरी रो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे बोल्ड कर देता हूँ, कंट्रोल बी दबा के या यहाँ पे क्लिक करके। अब आप सोच रहे होंगे कि पहली रो मैंने सेलेक्ट की है, ये पूरी रो सेलेक्ट करने के लिए या तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, अगर कॉलम सेलेक्ट करना है तो मुझे यहाँ पे क्लिक करना पड़ता है। ये देखिएगा, रो सेलेक्ट करनी तो यहाँ पे क्लिक करना पड़ रहा है, कॉलम सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे। अगर मैं आपको एक और तरीका बताऊँ रो और कॉलम को सिलेक्ट करने का, ज़रा गौर से देखिएगा। आप किसी भी एक सेल पे क्लिक करें, जैसे कि मैंने ये वाला कॉलम सेलेक्ट करना है, मैं कंट्रोल और स्पेस बार दबाऊंगा, कंट्रोल एंड स्पेस बार, तो वो पूरे का पूरा कॉलम मेरे पास सेलेक्ट हो जाएगा कंट्रोल और स्पेस बार दबाने से। ठीक हो गया, कंट्रोल और स्पेस बार दबाने से पूरा का पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया। अगर मैं चाहता हूँ पूरी रो सेलेक्ट करनी है तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, जिस रो को मैंने सेलेक्ट करना है, मैं शिफ्ट एंड स्पेस बार दबाऊंगा, वो पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। कंट्रोल स्पेस जो है वो कॉलम के लिए, शिफ्ट स्पेस जो है वो रो के लिए, ठीक है। और आप देखें कि वही काम जो हमने यहाँ से किया था वो सेम काम हम अपने शॉर्टकट से कर रहे हैं, और जितना शॉर्टकट आपको समझ आएगी उतना आपके लिए आसान होगा। कंट्रोल स्पेस बार, और शिफ्ट स्पेस बार। अगर आप गौर करें स्पेस बार जो है ये बेसिकली एक लंबी बार होती है, स्पेस बार जो होती है। अगर आप इसको समझें, तसव्वुर करें कि पूरे के पूरे कॉलम या पूरी की पूरी रो को सिलेक्ट करने के लिए लंबी स्पेस बार दबानी है, तो उसके लिए आप स्पेस बार की एनोलॉजी बना सकते हैं कि पूरी रो को सिलेक्ट करना है तब स्पेस बार दबानी है, कॉलम को सिलेक्ट करना है तब भी, क्योंकि ये लंबी की है कीबोर्ड के अंदर, इस वजह से पूरी की सिलेक्ट करने के लिए हमें स्पेस बार दबानी है। अब रो और कॉलम में क्या डिफरेंस है, आपने कंट्रोल दबाना है तो कॉलम सेलेक्ट होगा क्योंकि सी से कॉलम स्टार्ट होता है, और शिफ्ट दबाएंगे तो रो। अब श-, आप एक को याद कर लें, दूसरा आपको वैसे ही याद रह जाता है। सो सिर्फ ये एनोलॉजी बनाने के लिए ये था जी हमारा शॉर्टकट जो आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी काम में हेल्प करने के लिए, ठीक है। अब शॉर्टकट जिस बंदे को पता है ना उसके लिए एक्सेल और भी फ़ायदेमंद हो जाता है। दूसरा शॉर्टकट मैंने आपको क्या बताया था, आप यहाँ से data को सिलेक्ट करें एट द एंड। अब मैंने शिफ्ट दबा के रखा हुआ है, पहले सेल पे क्लिक किया है, अब लास्ट सेल पे मैं क्लिक करता हूँ तो शिफ्ट दबा के रखे होने का फ़ायदा ये है कि पूरे का पूरा मेरे पास सेल जो है वो पूरे का पूरा data सेलेक्ट हो गया, ठीक है। अब मैं कंट्रोल टी दबाऊंगा, this will be converted into tabulated form, ठीक है। तो ये टेबुलेटेड फॉर्म में आ गया। अब अगर मैं कंट्रोल क्यू दबाऊंगा, सेम वही शॉर्टकट जो मैंने पहले आपको दिखाया, सो आप देखें यहाँ पे जो न्यूमेरिक क्वांटिटीज़ हैं उनका आइकन सेट मेरे पास कलर्स बार की फॉर्म में आ जाएगा या वो data की फॉर्म में आ जाएगा। अब आप गौर करें कि जैसे मेरे पास कोई भी चीज़ data की फॉर्म में आ रही है, आई कैन एक्चुअली सी कि वो data मेरे पास कोई सेंस बना रहा है। लेकिन अगर आप गौर करें यहाँ पे मैं ऐसे इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे भी मैं कलर दे सकता हूँ सिंपल कॉलम को, एक एक कॉलम को भी मैं यहाँ पे कलर दे सकता हूँ। सो आप अगर गौर करें कॉलम की वैल्यू की बेस पे मेरे पास ऑटोमेटिकली कलर्स आ रहे हैं, क्योंकि इसको मैंने टेबुलेटेड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिया, यानी कि ये टेबल है, ठीक है। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे तो जो ग्रीन वैल्यू है वो सबसे, अगर गौर करें सबसे ज़्यादा वैल्यू ग्रीन है, ठीक है। रेड जो है सबसे कम है। इसका मतलब जो सेंटर में वैल्यू है, जो वाइट है, which is kind of between zero और minus, uh, between highest and lowest, ठीक है। अगर आप गौर करें जो लाइट ग्रीन है वो हाईएस्ट के करीब है, जो लाइट रेड है वो लोएस्ट के करीब है। इसका मतलब है इस तरीके से आप data को कैटेगराइज कर सकते हैं और data को देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये तरीका नहीं पसंद तो you can also do like this. आप यहाँ पे इस पूरे के पूरे कॉलम को सिलेक्ट करें, यहाँ से क्लियर कर दें, फिर सिलेक्ट करें और ये बार्स लगा दें। सो बार्स क्या है, ये सेंटर हो जाएगा, उसकी राइट साइड एक बार पे जा रही है और इधर से लेफ्ट जा रही है। जो सबसे छोटी वैल्यू है वो सारी की सारी रेड होगी, जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो सबसे सारी की सारी ब्लू हो जाएगी। This is how you can actually format your column. अब मैं इसको दोबारा से रिमूव करता हूँ, मुझे टॉप टेन चाहिए वैल्यूज़। ले जनाब, मेरे पास टॉप टेन वैल्यूज़ जो हैं वो इस तरीके से यहाँ पे हाईलाइट हो जाएंगी। If I want to do something, sorry top ten percent, top ten percent हमारे पास क्या है, ये दो वैल्यूज़ हैं, एक सौ बत्तीस एंड दो सौ उन्नीस। इसी तरीके से आप हर कॉलम के साथ जो है वो खेल सकते हैं। अगर मैं इस कैटेगोरिकल कॉलम को सिलेक्ट करूँ यहाँ से, सो मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डुप्लीकेट वैल्यूज़ आ जाएंगी, यूनिक वैल्यूज़ कितनी है, इक्वल टू कितनी है एंड क्लियर कितना है। अब जैसे कैटेगोरिकल कॉलम को मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मेरे पास ऑप्शंस चेंज हो गए।
यही नहीं, मेरे पास चार्ट्स भी चेंज हो जाएंगे। अगर आप गौर करें चार्ट अब मेरे पास डिफरेंट किस्म के आ रहे हैं क्योंकि मेरे पास ये सारी की सारी categorical value and doesn't make any sense until unless we do something, ठीक है। सो ज़ाहिर बात है कैटेगोरिकल कॉलम के लिए सेपरेट चार्ट्स होते हैं और न्यूमेरिक कॉलम के लिए सेपरेट। इसी तरीके से टोटल इसका क्या होगा, काउंट ही टोटल होगा, इसके लिए और भी कोई और कोई मेजर्स नहीं है। टेबल इसका हमने ऑटोमेटिकली बनाया, पिवट टेबल इसका नहीं बन सकता सिंगल कॉलम का, एंड सो ऑन। इसका मतलब है कैटेगोरिकल और न्यूमेरिकल कॉलम का थोड़ा सा डिफरेंस होता है, राइट जी। अब कुछ शॉर्टकट मैं आपको बताता हूँ, आप याद रखिएगा। जैसा कि ये वाला मेरे पास शॉर्टकट है, ये सभी को पता है, मैं इसको कॉपी करना चाहता हूँ, मैं कंट्रोल सी दबाऊंगा, पेस्ट करना चाहता हूँ तो कंट्रोल वी। ये सिंपल सा शॉर्टकट है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ठीक है। अब अगर मैं इसको अंडू करना चाहता हूँ, यानी कि मैं चाहता हूँ ये जो मैंने काम किया है ये एक स्टेप, सॉरी एक स्टेप पीछे चले जाए, तो आप यहाँ पे क्लिक करते हैं या कंट्रोल जी दबाते हैं। ये बेसिक शॉर्टकट है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मल्टीपल शॉर्टकट्स देखेंगे एक्सेल के। अब हमारा जो next part of the lecture होगा, अभी के लिए जितना भी आपको मैंने बताया है अगर आपको वो समझ आ गया तो please write down in the comment section. Live stream को अगर आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ डू इट, और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो please put down your comment and let me know कि आपको समझ आ रही है या नहीं आ रही। अगर आ रही है तो दैट्स गुड, और आप क्या और सीखना चाह रहे हैं एक्सेल के आज के इस एक्सेल नाइट के अंदर, लेट मी नो।